चलो फ्रेंड्स, अब हम स्टार्ट करते हैं आइडेंटिटी नंबर टू, वो है one plus tan square theta equal to sec square theta. तो ये प्रूव करने के लिए हम एक राइट एंगल्ड ट्रायंगल बनाएंगे, जिसमें हम साइड्स के यहाँ पे नेमिंग देते हैं हाइपोटेन्यूज, बेस और परपेंडिकुलर। अब इस राइट एंगल्ड ट्रायंगल में हम इस्तेमाल करेंगे पाइथागोरस थ्योरम, वो है hypotenuse square equal to base square plus perpendicular square. अब इस इक्वेशन में हम दोनों साइड से डिवाइड करते हैं बाय बी स्क्वायर, तो ये बन जाएगा h square upon b square equal to b square upon b square plus p square upon b square. अब यहाँ से आप देखिए b square b square cancel, तो यहाँ पे हम जो यहाँ पे h square by b square है इसको हम लिखेंगे h upon b, h upon b whole square equal to one plus, और जो p square by b square है इसको हम लिखेंगे p upon b whole square, p upon b whole square. We know h upon b जो होता है वो होता है सेक थीटा, और जो p अपॉन बी होता है वो होता है टेन थीटा। सो ये वैल्यूज़ सबस्टिट्यूट करने के बाद हमें जो इक्वेशन मिलेगी वो मिलेगी sec theta, sec theta whole square equal to one plus tan theta whole square. अगर हम इसको रीअरेंज करेंगे it becomes one plus tan square theta equal to sec square theta. तो इस तरीके से हमारी आइडेंटिटी नंबर टू प्रूव हो जाती है और आपको ये याद करनी है कि one plus one plus tan square theta equal to sec square theta. तो बिल्कुल इसका प्रूफ इजी है। पहले आपको इस्तेमाल करनी है पाइथागोरस थ्योरम, फिर पाइथागोरस थ्योरम के बाद आपको बी स्क्वायर से आपको डिवाइड करना है, तो अल्टीमेटली आपका रिजल्ट मिल जाएगा। थैंक्स फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे थर्ड।